आज मैं आपकी मुलाकात करवाने वाली हूँ proportional relationship से। तो proportional relationships ये दरअसल दो वेरिएबल के बीच का एक ऐसा रिलेशनशिप होता है जहाँ अगर हम उन दोनों variables का ratio लें तो वो हमेशा ही एक सेम चीज़ हो। जैसे कि मैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल ले लेती हूँ। अगर हम कोई दो वेरिएबल ले लें, मान लेते हैं कि मेरे पास है वेरिएबल x और वेरिएबल y और हमें इन दोनों variables की अलग अलग वैल्यूज़ दे रखी हैं एक दूसरे के रिस्पेक्ट में। तो जब x की वैल्यू वन है तो y की वैल्यू हमें दे रखी है थ्री के बराबर। जब x की वैल्यू है टू तो y की वैल्यू हमें दे रखी है सिक्स और जब x की वैल्यू है नाइन तो y की वैल्यू हमें दे रखी है ट्वेंटी सेवन के बराबर। तो ये जो रिलेशनशिप है x और y के बीच में, ये एक proportional relationship है। और ऐसा इसलिए है कि अगर हम यहाँ x और y के बीच का ratio निकाल लें तो हमेशा ही ये एक सेम चीज़ होगी। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर ratio निकालती हूँ y over x का, तो यहाँ पर जब y की वैल्यू है थ्री तो x की वैल्यू है वन, यानी कि y over x हमारे इस पहले वाली वैल्यू से थ्री ओवर वन हो जाता है। और इसी तरीके से अगर हम ये दूसरा सेट ले लें तो जब y की वैल्यू है सिक्स तो x की वैल्यू है टू के बराबर, और सिक्स बाई टू ये बराबर होता है थ्री के, जो कि दरअसल थ्री बाई वन के बराबर ही है। इसी तरीके से अगर हम इसकी आखिरी वैल्यूज ले लें तो जब y की वैल्यू है ट्वेंटी सेवन तो x की वैल्यू है नाइन, तो y over x हो जाएगा ट्वेंटी सेवन बाई नाइन, और ट्वेंटी सेवन बाई नाइन ये भी बराबर होता है थ्री के। तो हम देख सकते हैं कि y over x ये हमेशा ही, ये हर केस में ही बराबर है थ्री के, चाहे हम यहाँ से कोई भी पेयर क्यों ना ले लें। तो दिए गए डेटा पॉइंट्स के लिए हमारे y over x का जो ratio है वो हमेशा सेम आ रहा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि x और y इन दोनों के बीच का रिलेशनशिप ये proportional है। और यहाँ पर हमने y over x का ratio लिया है, यहाँ पर हमने y over x की बात करी है, लेकिन अगर हम चाहते तो यहाँ पर x over y का भी ratio ले सकते थे और उस केस में भी हमें यही मिलता कि ये दोनों हमेशा ही proportional relationship में हैं। तो ये तो बात हो गई तब की जब हमारे पास एक proportional relationship था। चलिए अब एक ऐसा रिलेशनशिप देखते हैं जो कि proportional नहीं है। तो मान लेते हैं कि मेरे पास दो variables हैं, इस बार मैं variables ले लेती हूँ ए और बी, और मान लेते हैं कि इनकी वैल्यूज़ मुझे कुछ इस तरीके से दे रखी हैं। जब ए की वैल्यू है वन तो बी की वैल्यू मुझे दे रखी है फोर, जब ए की वैल्यू है टू तो बी की वैल्यू मुझे एट दे रखी है, और जब A की वैल्यू है 10, तो b की वैल्यू मुझे दे रखी है 50 के बराबर। तो अब ये रिलेशनशिप जो है a और b के बीच का, ये proportional है या नहीं, इसका पता लगाने के लिए हम इनके रेशियोज का पता लगाएंगे। तो अब अगर मैं यहाँ इन दोनों का ratio निकालूं, अगर मैं b ओवर a का पता लगाऊं तो हमें क्या मिलता है? तो ये जो पहला डेटा पॉइंट है इसके हिसाब से b ओवर a ये बराबर होगा फोर बाय वन के, यानी कि फोर के। अगर हम यहाँ दूसरे वाले डेटा पॉइंट की बात करें तो इसका ratio भी होगा एट बाई टू और एट बाई टू ये बराबर होता है फोर के ही। यहाँ अगर हमारे पास सिर्फ ये दोनों डेटा पॉइंट्स होते तो हम कह सकते थे कि ए और बी भी proportional हैं, लेकिन ये जो हमारा आखिरी वाला डेटा पॉइंट है, अगर हम इसका ratio निकालें तो हमें क्या मिलता है? यहाँ बी है 50 और ए है 10 और 50 बाई 10 या फिर 5 ये 4 के बराबर नहीं होता है। इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि हमारा ये वाला रिलेशनशिप ये proportional है। तो यहाँ से मैं कह सकती हूँ कि ये एक proportional relationship नहीं है, दिस इज़ नॉट proportional. तो आपकी समझ आ रहा होगा कि इस रिलेशनशिप को proportional होने के लिए हमारे डेटा सेट में जो भी जितने भी पॉइंट्स हैं उन सभी का ratio आपस में बराबर होना चाहिए था, और क्योंकि यहाँ पर ऐसा नहीं है इसलिए हमारा ये रिलेशनशिप ये proportional नहीं है। तो जब भी, भी हमें पता लगाना हो कि कोई रिलेशनशिप proportional है या नहीं, तो हम उनके variables का ratio निकाल लेते हैं और उस ratio से हमें पता चल जाता है कि वो रिलेशनशिप proportional है या नहीं। अगर वो ratio सभी डेटा पॉइंट्स के लिए सेम है तो हम कह सकते हैं कि वो एक proportional relationship है। जैसे कि यहाँ पर हमने बात करी थी y ओवर x की, अगर हम यहाँ x ओवर y की बात भी करते, अगर मैं यहाँ x ओवर y निकालती तो भी ये रिलेशनशिप proportional ही होता। अगर हम यहाँ इसे निकाल लें तो हमें पहले मिलेगा वन ओवर थ्री, x की वैल्यू है वन तो y की वैल्यू है थ्री। इसी तरीके से हमारा दूसरा डेटा पॉइंट है, जब x की वैल्यू है टू तो y की वैल्यू है सिक्स और टू ओवर सिक्स ये भी वन ओवर थ्री के बराबर होता है। इसी तरीके से हमारा तीसरा डेटा पॉइंट है, जब x की वैल्यू है नाइन तो y की वैल्यू है ट्वेंटी सेवन और नाइन ओवर ट्वेंटी सेवन ये भी वन बाई थ्री के बराबर होता है। तो हम देख सकते हैं कि चाहे हम यहाँ y ओवर x निकालें या x ओवर y, हमें इन दोनों तरीकों से पता चल जा रहा है कि हमारा ये रिलेशनशिप ये एक proportional relationship है।